Welcome students in our another video tutorial of biology point. आज हमारा टॉपिक है, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है वैसे तो, C3 and C4 plants जिनकी हमने लास्ट वीडियोज़ में स्टडी की थी, उनके डिफरेंस का यहाँ पे, उनकी सिमिलरिटीज़ का यहाँ पे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या उन दोनों प्लांट्स में सिमिलरिटीज़ हैं, क्या-क्या उन दोनों प्लांट्स में डिफरेंस है और कौन से प्लांट जो है वो ज़्यादा हम कहें कि एफिशिएंट है या कौन से प्लांट जो है वो अच्छे तरीके से काम करते हैं। इन सभी के बारे में इस वीडियो में हम आज बात करेंगे, तो आप इस वीडियो में बने रहिए, स्टार्ट से एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगेन अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। वीडियो स्टार्टिंग की अगर बात की जाती है तो स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो अच्छे से तभी समझ में आएगा जब आपने C3 and C4 plants के बारे में अच्छे से स्टडी की है। दैट मीन्स आपने उसको प्रीवियस वीडियो के अंदर अच्छे से पढ़ा है। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं भी देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है वहाँ से आप देख सकते हैं, उसमें आपको C3 and C4 की सेपरेट वीडियो जो है वो आपको मिल जाएगी। देन आप इस डिफरेंस एंड सिमिलरिटीज़ वाली वीडियो को देखें तो बेटर अंडरस्टैंडिंग जो है वो क्रिएट हो जाती है ऑटोमेटिक। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा ये आज का वीडियो। और आज के वीडियो का फर्स्ट पॉइंट है हमारा कि वह कोशिका प्रकार जिसमें कैल्विन चक्र जो है संपन्न होता है। स्टूडेंट्स पहला हमारा जो इसके अंदर पॉइंट है वो ये है कि कैल्विन साइकिल की अगर बात की जाती है, that mean C3 cycle की, तो C3 cycle जो है उस कोशिका का नाम आपको यहाँ पे चेक करना है कि उस कोशिका की अगर बात की जाए कि मतलब C3 cycle जिस कोशिका में, अ, परफॉर्म होती है, तो C3 प्लांट्स हो, अ, तो C3 प्लांट्स की अगर बात की जाती है तो C3 प्लांट्स के अंदर तो नॉर्मल एनाटॉमी मिलती है लीफ की, तो यानी कि वहाँ पे एक्स्ट्रा कोई सेल जो है एब्सेंट होती है। दैट मीन्स वहाँ पे जो C3 cycle होती है वो किस में परफॉर्म होती है, मीजोफिल कोशिकाओं में, पर्ण मध्योतक कोशिकाओं में। लेकिन अगर हम C4 प्लांट्स की बात करते हैं तो C4 प्लांट्स में एक क्रेंज एनाटॉमी की वजह से वहाँ पे एक एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सेल जो है हम कह सकते हैं मिलती है, और उस लेयर का नाम है वहाँ पे bundle sheath कोशिका। इसलिए C4 प्लांट के अंदर जो C3 cycle होती है वो किसमें परफॉर्म होती है, bundle sheath कोशिकाओं में। दैट मीन्स ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो यहाँ से देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट हम बात करें कि वह कोशिका जिसमें प्रारंभिक कार्बोक्सिलेशन प्रतिक्रिया घटित होती है। ध्यान रखना स्टूडेंट्स, इस पॉइंट को आप थोड़ा सा समझिए। वह प्रक्रिया जिसमें प्रारंभिक कार्बोक्सिलेशन, प्रारंभिक कार्बोक्सिलेशन से मतलब यहाँ पे ये है कि कार्बन का कहाँ पे फिक्स हो रहा है, मतलब कार्बन जो है वो कहाँ पे फिक्स हो रहा है, वो हमें यहाँ पे देखना है। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे आप तो इन, मैं कह रहा हूँ ना कि ईजी है। और ये जो डिफरेंस वाली जो वीडियो है वो आपको इसलिए द-, दी गई है ताकि आप अच्छे तरीके से C four and C three के बारे में समझ सकें। तो हम सबसे पहले बात करते हैं सी थ्री प्लांट्स की। सी थ्री प्लांट्स के अंदर तो एक्स्ट्रा कोई लीफ मिलती नहीं है, इसलिए वहाँ पे जो भी प्रोसेस होगी वो सारी की सारी प्रोसेस मीजोफिल कोशिकाओं में होगी, पर्ण मध्योतक कोशिकाओं में। लेकिन जैसे हम सी फोर पे जाते हैं तो सी फोर पे दो प्रकार के क्या होते हैं, दो प्रकार के वहाँ पे, अ, सेल्स मिलती हैं लीफ के अंदर, एक मीजोफिल और एक bundle sheath कोशिका। लेकिन हमारा पॉइंट ये है कि फर्स्ट सी ओ टू जो है वो कहाँ पे फिक्स हो रही है। तो फर्स्ट सी ओ टू की अगर बात की जाती है तो अगर हम बात करें सी फोर प्लांट्स के अंदर तो सी फोर प्लांट्स में आपको पता होगा कि सी ओ टू जो है वो पी ई पी के साथ में ऐड होकर के पेप्को की उपस्थिति में ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनाती है। That means पहली बार जो सी ओ टू है वो मीजोफिल कोशिकाओं में आती है, इसलिए सी फोर प्लांट में भी ये क्या होगा, मीजोफिल कोशिकाओं में ही होगा। That means यहाँ पे सेम है ये। तो इसलिए हमने इस वीडियो का नाम रखा है सिमिलरिटीज और डिफरेंस, क्योंकि यहाँ पे कुछ जगह हमें सेम जो इवेंट्स है वो देखने को मिलते हैं, कुछ जगह हमें डिफरेंस भी देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि एक पत्ती में कितने प्रकार की कोशिकाएं होती है जो कि सी ओ टू यौगिकीकरण करती हैं। एक पत्ती में कितने प्रकार की कोशिकाएं, अगर हम सी थ्री प्लांट्स की बात करें, क्योंकि नॉर्मली ये प्रोसेस जो है होनी है लीफ में, क्योंकि फोटोसिंथेसिस जो भी रियल रिलेटेड जो भी प्रोसेस होती है वो सब लीफ के अंदर परफॉर्म होती है। That means जहाँ पे क्लोरोप्लास्ट होगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे कहें कि एक लीफ के अंदर ऐसी कितने सेल्स होंगी, मतलब ऐसे कितने टाइप की सेल्स होंगी जिनमें ये जो सी ओ टू की फिक्सीकरण की जो प्रोसेस है वो देखने को मिलेगी। तो अगेन स्टूडेंट्स आपको मैं बता दूं कि सी थ्री प्लांट्स के अंदर तो एक ही टाइप की सेल है, मीजोफिल, उसके अलावा उसके पास कुछ है ही नहीं, तो यानी कि वहाँ पे तो नंबर एक। लेकिन अगर हम सी फोर की बात करें तो सी फोर में दो सेल्स आने की वजह से वहाँ पे नंबर ऑफ सेल्स कितनी हो जाएंगी, दो हो जाएंगी। अगेन डिफरेंस आ गया ये। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है सी ओ टू का प्राथमिक ग्राही कौन होता है। तो सी ओ टू के प्राथमिक ग्राही की अगर बात की जाती है तो सी थ्री के अंदर आपको याद होगा, अगेन मैं आपको कह रहा हूँ वीडियो आप देख सकते हैं, नहीं देखी हो तो, अगर नहीं, अगर देख ली है तो अच्छी बात है, याद है तो हमने वहाँ पे देखा था कि सी ओ टू जो है वो आर यू बी पी के साथ में ऐड होता है, रुबिस्को की प्रेजेंस के अंदर वो नया कार्बन जो यौगिक है वो बनाता है। तो इसमें फर्स्ट जो हमारा ग्राही होता है वो होता है आर यू बी पी। लेकिन अगर हम बात करें हमारे सी फोर प्लांट्स की तो वहाँ पे पहला ग्राही होता है P E P, very important point है। अगेन यहाँ पे डिफरेंस आ गया। तो स्टूडेंट्स मैं कह रहा हूँ कि ये अगर आप डिफरेंस वाली वीडियो भी अगर देख लेते हैं एक बार उनको देख करके, तो I am hundred percent sure कि आपको ये जो C three and C four cycle है कभी भी आप इसको भूलोगे नहीं, हमेशा ये याद रहेगी। क्योंकि डिफरेंस अगर एक बार हमें अच्छे से समझ में आ जाते हैं then हम उनका सेपरेट भी जो है डिस्क्रिप्शन जो है वो लिख सकते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि प्राथमिक सी ओ टू ग्राही में कितनी संख्या में कार्बन उपस्थित होते हैं। तो अगर हम सी थ्री प्लांट्स की अगर बात करें जिसमें जो प्राथमिक जो हमारा सी ओ टू ग्राही होता है वो आर यू वी पी होता है, जो कि कितने कार्बन का होता है, पाँच कार्बन का। बट अगर हम बात करें हमारे सी फोर साइकिल की जिसमें प्राथमिक सी ओ टू ग्राही होता है पी ई पी, जो कि तीन कार्बन का होता है। क्लियर बात यहाँ पे। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि सी ओ टू स्थिरीकरण का प्राथमिक उत्पाद क्या होता है। सी ओ टू स्थिरीकरण का प्राथमिक उत्पाद क्या होगा वो आपको यहाँ पे देखना है। तो सी ओ टू स्थिरीकरण का प्राथमिक उत्पाद जो है वो सी थ्री साइकिल के अंदर तो पी जी ए होता है, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, और हमारे सी फोर साइकिल के अंदर होता है वो oxaloacetic acid. Is that clear? Next point हमारे आते हैं कि सी ओ टू, ये अगेन वही रिपीटेड है, सी ओ टू स्थिरीकरण के प्राथमिक उत्पाद में कितने कार्बन होते हैं। तो अगर हम सी थ्री साइकिल की बात करते हैं जिसमें पी जी ए बनता है सबसे पहले, जो कि तीन कार्बन का होता है, और उसी के बेस पे इसका नाम रखा गया है सी थ्री साइकिल। लेकिन अगर हम ऑक्जेलो एसिटिक एसिड की बात करें जो कि चार कार्बन का होता है, इसलिए उसका नाम रखा गया है सी फोर साइकिल, क्योंकि हमारे जो फर्स्ट जो प्रोडक्ट होते हैं उनके नंबर के बेस पे, उनके कार्बन के नंबर के बेस पे इन साइकिल्स का नाम रखा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है, क्या पौधे में रूबिस्को हो, उपस्थित होता है? तो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे हमें यहाँ पे याद रखना है कि क्या इनमें रूबिस्को जो है वो एब्सेंट होता है या प्रेजेंट होता है, वो हमें यहाँ पे याद रखना है। तो देखो स्टूडेंट्स, आपको मैं यहाँ पे सीधा सा बता देता हूँ कि ये जो क्वेश्चन इन्होंने पूछा है कि रूबिस्को एंजाइम की अगर बात की जाती है तो रूबिस्को एंजाइम उपस्थित होगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट तो है कि रूबिस्को एंजाइम की बात की जाती है कि रूबिस्को एंजाइम मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो अगर आप कह रहे हैं कि दोनों प्लांट्स के अंदर जो कि सी थ्री प्लांट्स है और सी फोर प्लांट्स है कि वहाँ पे सी फोर साइकिल सॉरी दोनों प्लांट्स में सी थ्री साइकिल अगर परफॉर्म हो रही है, दैट मीन्स वहाँ पे रूबिस्को है, पहला पॉइंट। तो यानी कि यहाँ पे हमें डाउट ही नहीं रखना कि रूबिस्को उपस्थित होगा या नहीं होगा। तो ये हमारा पहला पॉइंट क्या हो जाता है कि रूबिस्को तो यहाँ पे क्या होगा, उपस्थित होगा दोनों में ही। लेकिन अब ये डिफरेंस अलग है कि वो कहाँ पे होगा कहाँ नहीं होगा, वो बाद में बात करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है कि क्या पौधे में पेप्टेज एंजाइम भी उपस्थित होगा? तो स्टूडेंट्स एंजाइम तो उपस्थित है, बट वहाँ पे ऐसी कोई एक्टिविटी ही नहीं मिलती, इस वजह से वहाँ पे हमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है। क्लियर बात यहाँ पे, तो दोनों में उपस्थित भी होगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि पौधे में किन कोशिकाओं में रूबिस्को उपस्थित होता है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अभी तो हमने जस्ट बोल दिया दोनों में हाँ हाँ, और हाँ से हमारा दिमाग तुरंत चल जाता है कि दोनों में सेम ही तो है, तो आंसर भी सेम ही आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि सी थ्री प्लांट्स की अगर बात की जाती है तो सी थ्री प्लांट्स के अंदर तो रूबिस्को एंजाइम मिलता है मीजोफिल कोशिकाओं में, लेकिन अगर हम सी फोर प्लांट्स की बात करते हैं तो सी फोर प्लांट्स के अंदर ये जो मीजोफिल मिलता है वो मिलता है bundle sheath कोशिकाओं के अंदर।
क्लियर बात यहाँ पे। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है, उच्च प्रकाश की स्थिति में CO2 के यौगिकरण की दर किस प्लांट के अंदर सर्वाधिक होती है और किसमें कम होती है? तो सी थ्री प्लांट्स के अंदर तो अगर हम कहें कि सी थ्री प्लांट्स में ये जो रेट होती है वो लो होती है, लेकिन अगर सी फोर प्लांट्स की बात की जाती है तो सी फोर प्लांट्स में ये रेट जो है वो हाई होती है, क्योंकि सी फोर प्लांट्स के अंदर हमने लास्ट वीडियो में भी कहा था कि ये बहुत अच्छे प्लांट्स होते हैं क्योंकि मिलते ही उच्च ताप वाले जगह पे हैं, तो इस वजह से वहाँ पे जब उच्च प्रकाश उनको मिलेगा, मैं उसका मतलब है कि उच्च तापमान मिलेगा, तो सी ओ टू की जो फिक्सीकरण की जो रेट होगी, फिक्सेशन की जो रेट होगी वो भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि क्या निम्न प्रकाश तीव्रता में इनमें प्रकाश श्वसन जो है वो देखने को मिलता है। तो स्टूडेंट्स आपको मैं बता दूँ कि जो यहाँ पे फोटो रेस्पिरेशन की जो प्रोसेस होती है वो दोनों में ही उपस्थित होती है, लेकिन जब निम्न प्रकाश की बात की जाती है मतलब लो टेम्परेचर की, तो वहाँ पे सी थ्री और चाहे सी फोर प्लांट हो, दोनों में ये रेट क्या हो जाती है, बिल्कुल लो हो जाती है। स्लो प्रोसेस हम इसको कह सकते हैं दोनों के अंदर ही। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है, क्या उच्च प्रकाश की तीव्रता में प्रकाश का श्वसन जो है वो हमें देखने को मिलता है? तो सी थ्री प्लांट्स के अंदर तो प्रकाश श्वसन जो है वो हमें अच्छे से देखने को मिलता है, लेकिन सी फोर प्लांट्स में इसकी रेट कम होती है, इसलिए इसको हम कह देते हैं कि सी फोर प्लांट्स में जो फोटो रेस्पिरेशन है वो एबसेंट होता है, मतलब नगण्य अगर हम कहें तो बिल्कुल न के बराबर हो। तो अगर आपका ऑप्शन अगर ये आ जाता है कि सी फोर प्लांट में फोटो रेस्पिरेशन मिलता है और ऑप्शन में अगर दे रखा है कि अनुपस्थित होता है, तो आप वहाँ पे अनुपस्थित भी टिक कर सकते हैं। इज़ दैट क्लियर? लेकिन अगर नगण्य भी दे रखा है और अनुपस्थित भी दे रखा है तो आप दोनों पे टिक करेंगे। नेक्स्ट, क्या निम्न सी ओ टू सांद्रता में प्रकाश में श्वसन हमें देखने को मिलेगा? तो स्टूडेंट्स आपको मैं सीधा सा बता देता हूँ कि अगर सी ओ टू कम होगी दैट मीन्स ऑक्सीजन लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और ऑक्सीजन ज़्यादा होगा तो रेस्पिरेशन तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही होता है। दूसरी बात, सी थ्री प्लांट्स में तो मिलता ही है फोटो रेस्पिरेशन, तो वहाँ तो बढ़ेगा ही, सी फोर में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसलिए उसको मैं नगण्य में रखा है। नेक्स्ट, क्या उच्च सी ओ टू सांद्रता में सी प्रकाश श्वसन जो है वो हमें देखने को मिलेगा? तो स्टूडेंट्स अगर हम कहें कि सी ओ टू अगर ज़्यादा हो जाती है तो हम खुद जो ह्यूमंस हैं वो भी सांस नहीं ले पाते, तो बेचारे प्लांट्स तो कहाँ से लेंगे, इसलिए दोनों में रेट क्या हो जाएगी, स्लो। नगण्य तो सी फोर में तो है ही नगण्य, बट सी थ्री में भी क्या हो जाएगी, ये रेट नगण्य हो जाएगी। दूसरी बात, अनुकूलतम तापमान कितना माना जाता है? तो अनुकूलतम तापमान जो है वो सी थ्री प्लांट्स के लिए कंपैरिजन अगर हम देखें तो कम होता है, वो होता है 20 से 25 डिग्री सेल्सियस। इस कंडीशन में या इस टेम्परेचर की रेंज में ये अच्छा फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। बट अगर हम सी फोर प्लांट्स की बात करते हैं तो इनकी जो टेम्परेचर वैल्यू होती है वो होती है thirty to forty degree Celsius, क्योंकि ये कैसे होते हैं, हाई एल्टीट्यूड हाई टेम्परेचर वाले प्लांट्स होते हैं। अब हम बात करते हैं हमारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स के बारे में। एग्जाम्पल्स की अगर बात की जाती है कि मतलब सी थ्री प्लांट्स कौन से होते हैं और सी फोर कौन से होते हैं, तो सी थ्री का एग्जाम्पल हमारे पास गेहूँ और चावल। जैसा कि आपके इस वीडियो के अंदर फर्स्ट एक जो टाइटल दिया हुआ है C three versus C four, उसमें भी डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है। तो वहाँ पे लिखा था हमने सी थ्री, तो सी थ्री में जो डायग्राम है वो गेहूँ का डायग्राम है, बट सी फोर में है वहाँ पे मक्का, और मक्का यहाँ पे पाया जाता है, सी फोर प्लांट्स होता है, और गन्ना भी सी फोर प्लांट्स होता है, और ज्वार भी जो है वो सी फोर प्लांट्स होता है। Is that clear? तो ये कुछ डिफरेंस थे। नेक्स्ट एक और पॉइंट हमारा है, उसको भी देख लेते हैं एक बार। इस नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात की जाती है तो नेक्स्ट पॉइंट के अंदर आपको मैं यहाँ पे सीधा सा बता देता हूँ कि हमने पहला पॉइंट जो है वो क्लियर कर लिया, सेकंड पॉइंट भी हमारा हो चुका है। क्रिंज एनाटॉमी की बात करते हैं तो क्रिंज एनाटॉमी सी थ्री में क्या होती है, एब्सेंट होती है, जबकि सी फोर में ये उपस्थित होती है। सी थ्री प्लांट्स में सी थ्री साइकिल, ये भी हमने बात कर ली, मीजोफिल में चलती है, जबकि वहाँ पे bundle sheath में होती है। फोटो रेस्पिरेशन उपस्थित, अनुपस्थित, या इसको आप नगण्य भी कह सकते हो, ठीक है। इसके बाद में एक पॉइंट हमारा जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि सी थ्री प्लांट्स में एक सी ओ टू को फिक्स करने के लिए तीन ए टी पी व दो N A D P S two खर्च होते हैं। सी थ्री प्लांट्स में सी ओ टू को जब फिक्स किया जाता है तो तीन ए टी पी और दो N A D P S two खर्च होते हैं। जबकि अगर हम सी फोर प्लांट्स की बात करते हैं तो सी फोर प्लांट्स के अंदर एक सी ओ टू को फिक्स करने के लिए पाँच ए टी पी और दो N A D P S two खर्च होते हैं। ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे C three and C four plants का मेजर जो डिस्कशन है वो कर लिया है। तो मैं एक क्वेश्चन यहाँ से लास्ट में जिसने भी वीडियो देखा तो उससे मैं ये पुटअप करता हूँ, जिसने अच्छे से वीडियो देखा होगा तो वो उस क्वेश्चन का आंसर जो मैं वर्बली अभी यहाँ पे बोल रहा हूँ उसका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में देंगे। मैं उम्मीद करता हूँ जिसने भी ये वीडियो पूरा देखा है वो इसका आंसर ज़रूर देखेगा, ज़रूर देगा कमेंट बॉक्स में। तो मेरा क्वेश्चन है कि सी थ्री प्लांट्स के अंदर, सी थ्री प्लांट्स में अंदर हमें अगर दो मॉलिक्यूल ग्लूकोज बनाने हैं, सी थ्री प्लांट्स में अगर हमें दो मॉलिक्यूल ग्लूकोज बनाने हैं तो हमें टोटल कितने एटीपी की आवश्यकता पड़ेगी। मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ कि सी थ्री प्लांट्स में अगर हमें दो मॉलिक्यूल ग्लूकोज बनाने हैं तो हमें कितने एटीपी की आवश्यकता पड़ेगी। और यही प्रोसेस अगर सी फोर प्लांट्स में होती है तो वहाँ पे कितने एटीपी की आवश्यकता पड़ेगी। तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसका आंसर देंगे। मैं इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी एक बार लिख दूंगा अगर आपको याद नहीं रहता है तो। तो थैंक यू स्टूडेंट्स वीडियो देखने के लिए।